मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मैंने लिखा है, सूर्य ने समाप्त की नीचता, किया वृश्चिक राशि में प्रवेश 16 नवंबर से 15 दिसंबर तक। कुछ ऐसी भाग्यशाली राशियां भी हैं जिनकी किस्मत चमकने वाली है। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि वालों के विषय में। तो यदि आपकी मेष राशि है तो सूर्य महाराज ये नीच अवस्था में आपके सप्तम स्थान में थे, ये अब चले जाएंगे, नीचता से बाहर हो जाएंगे और जो वैवाहिक जीवन में डिस्टरबेंस उत्पन्न कर रहे थे उससे बाहर निकल करके ये अष्टम भाव में चले जाएंगे। अपने स्थान से चार दस का ये संबंध बनाएंगे। विद्यार्थियों के लिए बहुत शानदार समय रहने वाला है। ये मत सोचिएगा कि अष्टम भाव में ये जा रहे हैं तो बुरा ही करेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में विशेष लाभदायक स्थितियां बनेंगी। चार दस का संबंध है, इसका मतलब ये रहा कि कार्य क्षेत्र में भी कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा होता हुआ दिखाई पड़ेगा। लेकिन शुक्र और बुध दोनों ग्रह साथ में हैं तो वैवाहिक जीवन में परेशानी लगातार बनी रहेगी, ये ध्यान रखिएगा। और स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा, इसमें कोई गड़बड़ी आपको देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि यहाँ पंचमेश होते हैं सूर्य महाराज और पंचमेश होकर के अष्टम भाव में जा रहे हैं। ओवरऑल अगर देखें तो मेष राशि वालों के लिए सूर्य का यह राशि परिवर्तन करना ठीक ठाक रहेगा, बहुत अच्छा नहीं है, सामान्य है। बात करेंगे अगली राशि वृषभ की। यदि आपकी वृषभ राशि है तो चतुर्थे सूर्य ये जा रहे हैं आपके सातवें स्थान में। ये सातवें स्थान में बैठेंगे और साथ ही साथ लग्नेश भी यहाँ पर बैठे हैं, बुध भी बैठे हैं जो कि लक्ष्मी नारायण योग बना करके बैठे हैं। तो ऐसे में प्रेम विवाह अगर आप करना चाहते हैं तो समय शानदार रहेगा। इसके अलावा इस समय मन में आपके भटकाव रहेगा, वैवाहिक जीवन में उठापटक आप महसूस करोगे, क्योंकि एक तो एक यहाँ पे सूर्य बैठे हैं और साथ ही साथ मंगल भी आपके लग्न में विराजमान हैं। तो व्यापारियों के लिए तो ठीक ठाक है, लेकिन वैवाहिक जीवन में थोड़ी आप दिक्कत अनुभव करोगे। आपको इस समय अनाप शनाप संबंधों से बचना चाहिए और ओम शुम शुक्राय नमः इस मंत्र का जप करना चाहिए, ताकि शुक्र महाराज और बुध महाराज जो लक्ष्मी नारायण योग बना करके बैठे हैं, इससे आपको लाभ हो। वैसे आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी बनी रहेगी। बात करते हैं अगली राशि मिथुन की। यदि आपकी मिथुन राशि है तो सूर्य महाराज जा रहे हैं नीचता से बाहर होकर के आपके छठे भाव में, तृतीयेश होकर के छठे भाव में जाएंगे।
ऐसे में यहाँ पर शत्रुओं को बैठ के ये कुचल देंगे, शत्रु हंता योग बना देंगे। इनके ठीक सामने मंगल महाराज भी विराजमान हैं। तो ऐसे में कोर्ट कचहरी वाद विवाद से आपको छुटकारा मिलेगा, आपके एनर्जी लेवल में भी वृद्धि होगी और कहीं ना कहीं छोटे भाई बहनों का थोड़ा स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, लेकिन आपके लिए यह गोचर शुभ रहेगा। अपने स्थान से चार दस का संबंध बना रहे हैं तो कहीं ना कहीं इनके ऊपर गुरु की भी दृष्टि है, शुक्र बुध के साथ में है, तो ऐसे में आपको कार्य क्षेत्र में लाभ होता हुआ दिखाई पड़ेगा और सभी मामलों में आप विजय हासिल करोगे। बात करते हैं अगली राशि कर्क की। यदि आपकी चंद्र राशि कर्क है तो धनेश सूर्य आपके पंचम स्थान में जा रहे हैं, यानी कि कार्य से आपके पास विशेष धन सुख समृद्धि आने वाली है और साथ ही साथ परिवार का भी सहयोग आपको मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इस समय आमदनी आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि बुध और शुक्र ये दोनों ग्रह आपके कुंडली में साथ में सूर्य के रहेंगे, अस्त अवश्य हैं लेकिन आय के मालिक हैं शुक्र और सूर्य के साथ विराजमान हैं, तो आमदनी आपकी बढ़ने वाली है। इस समय प्रचुर मात्रा में आपके पास धन आएगा और प्रत्येक क्षेत्र में आपको लाभ देखने को मिलेगा, यानी कि आमदनी के लिए बहुत अच्छा रहेगा, आपकी तो किस्मत चमकने वाली है। बात करते हैं अगली राशि सिंह की। तो सिंह राशि में लग्नेश होकर के चौथे भाव में बैठने जा रहे हैं सूर्य महाराज। यहाँ पर जब चौथे भाव में बैठेंगे तो सूर्य लग्नेश हैं, तो जहाँ पे बैठेंगे वहाँ की वृद्धि अवश्य करेंगे। तो गाड़ी, मकान, वाहन, भूमि, भवन, जायदाद आदि की प्राप्ति आपको ये करा सकते हैं। यदि आप मकान प्रॉपर्टी खरीदना चाहते थे तो समय आ रहा है। सूर्य के प्रभाव से आपको बहुत कुछ मिलने वाला है, क्योंकि आय के मालिक और धन के मालिक बुध महाराज भी साथ में गोचर कर रहे हैं, यानी कि आपकी तो आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहने वाली है। 16 नवंबर 2022 से लगा करके 15 नवंबर 15 दिसंबर 2022 तक यह गोचर सिंह राशि वालों के लिए विशेष प्रॉफिटेबल सिद्ध होगा। कार्य क्षेत्र में दिन दूने रात चौगुने तरक्की आप करते रहोगे लगभग एक माह तक। ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जप करें ताकि आर्थिक स्थिति आपकी और भी ज़्यादा लाभदायक बनती चली जाए। कन्या राशि में सूर्य महाराज द्वादशेश होकर के बैठने जा रहे हैं, आपके तीसरे स्थान में विपरीत योग बनाने जा रहे हैं, लग्नेश साथ में हैं, तो इस समय थोड़ा संघर्ष की स्थिति आपके लिए तो बढ़ेगी, हालांकि पराक्रम आपका बढ़ जाएगा।
और साथ ही साथ भाग्य भी आपका साथ देगा। लेकिन मेहनत आप यदि कर ले गए तो बहुत अच्छा रहने वाला है सूर्यदेव का यह गोचर। इस समय मित्र भाई बंधु सभी आप पर मेहरबान रहेंगे। आर्थिक लाभ भी आपको मिलेगा, क्योंकि शुक्र और बुध दोनों साथ में बैठे हुए हैं, तो आपके लिए भी यह गोचर अच्छा है। यह जो लगभग तीस दिन का समय है, कन्या राशि वालों के लिए भी शानदार समय रहेगा। प्रत्येक काम में सफलता आपको कहीं ना कहीं मिलती रहेगी। यात्राएं करना चाहते हैं तो यात्राओं के लिए यह गोचर शानदार रहेगा। बात करते हैं अगली राशि तुला की। तो तुला राशि में अभी तक लग्न में नीच भाव में बैठे थे सूर्य महाराज, ये नीचता छोड़ करके जा रहे हैं आपके धन भाव पे। आमदनी के मालिक हैं, लक्ष्मी नारायण योग बना करके बैठे हैं। जब सूर्य लक्ष्मी योग बनाते हैं तो विशेष लाभदायक स्थितियां बनेंगी। और दूसरी चीज, मंगल महाराज जो द्वितीयेश होते हैं वो सीधे सूर्य पे दृष्टि डाल रहे हैं, गुरु की भी दृष्टि है, यानी कि सूर्य जो है तीन शुभ ग्रहों के दायरे में बैठे हैं, बुध, शुक्र और गुरु। आर्थिक स्थिति आपकी बहुत ज़बरदस्त रहने वाली है। धन का लाभ चारों तरफ से आपको होता रहेगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के व्यापारियों को और नौकरी करने वालों के लिए ज़बरदस्त शानदार समय शुरू होने वाला है। महाभाग्यशाली राशि रहेगी ये तुला। आपके लिए सूर्य महाराज जो है वरदान लेकर के आ रहे हैं, तो आपको खुश हो जाना चाहिए और सूर्य को अर्घ दें और साथ ही साथ शुक्र के मंत्रों का जप करें। बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक की। तो वृश्चिक राशि में दसवें सूर्य लग्न में बैठने जा रहे हैं। भारी मात्रा में मान सम्मान, ऊंचाइयां, बड़े लोगों से संबंध मिलना, नौकरी मिल जाना, प्रमोशन मिल जाना, उन्नति हो जाना, प्रत्येक क्षेत्र में लाभदायक स्थिति ये बना करके लग्न में बैठने जा रहे हैं। तो आपके लिए गोल्डन पीरियड रहने वाला है। कार्य क्षेत्र में विशेष लाभ आपको देखने को मिलेगा। वहीं पर कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन में थोड़ा बहुत उठा पटक रहेगा, क्योंकि लग्न में सूर्य बैठे हैं और साथ ही साथ सप्तम में बैठे हैं आपके मंगलदेव। मंगलदेव छठे के स्वामी भी होते हैं, लग्नेश भी होते हैं। तो वैवाहिक जीवन थोड़ा गड़बड़ ये जरूर रहेगा, लेकिन लाभदायक स्थितियां बनेंगी पैसे के लिए। आप भी महाभाग्यशाली राशि में से एक रहने वाले हो। आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होती चली जाएगी। बात करेंगे अगली राशि धनु की। यदि धनु आपकी राशि है तो सूर्य महाराज ये बैठने जा रहे हैं बारहवें स्थान में और यहाँ पर भाग्येश होकर के जा रहे हैं बारहवें, तो आपके लिए बहुत अच्छा तो नहीं कह सकते हैं, क्योंकि इस समय अगर आप यात्राएं करोगे तब तो ठीक रहेगा। आपके लिए सूर्यदेव का राशि परिवर्तन करना सो सो है, बहुत अच्छा नहीं है।
बात करेंगे मकर राशि वाले व्यक्तियों के विषय में, तो आपके सोर्स ऑफ इनकम पे जा रहे हैं सूर्य महाराज और यहाँ पर भाग्येश भी हैं, तो भाग्य में वृद्धि होना तय है। लेकिन अष्टमे सूर्य जब लाभ में जाएंगे तो यहाँ थोड़ी दिक्कत अवश्य उत्पन्न करेंगे। आमदनी आपकी जितनी होगी उससे कहीं ज़्यादा खर्च भी ये बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन एक बहुत अच्छा प्लस पॉइंट बना हुआ है कि भाग्येश भी साथ में हैं, तो बुध के मंत्रों का यथाशक्ति आप जप करें। लाल कपड़े कम से कम पहने, खास करके रविवार के दिन और बुधवार के दिन, तो स्थितियां आपके अनुकूल बन जाएंगी। वैसे लक्ष्मी नारायण योग आपकी कुंडली में बन रहा है। बुध और शुक्र दोनों ग्रह एकादश भाव में हैं, तो विशेष लाभदायक स्थितियां आपके लिए भी बन रही हैं। लेकिन सूर्य को बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं करना है, बहुत ज़्यादा मंत्रों का जप नहीं करना है, लाल चीज़ों से आपको परहेज रखना है, अवॉइड करना है। बात करेंगे अगली राशि कुंभ की। तो यदि आपकी कुंभ राशि है तो सप्तमेश यानी सातवां भाव का डिपार्टमेंट सूर्य के पास है, तो ऐसे में कार्य क्षेत्र में यदि आप व्यापारी हैं विशेष लाभदायक स्थितियां बनेंगी। नौकरी करने वालों के लिए भी समय की चाल अच्छी बनेगी। लेकिन वहीं पर सूर्य महाराज तो बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं, लेकिन मंगली योग बना है, तो वैवाहिक जीवन में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव रहेगा, कोई खास चिंता की बात नहीं है। लेकिन कार्य क्षेत्र में और व्यापारियों के लिए समय की चाल बहुत अच्छी बनी हुई है। इस समय मन मुताबिक रिजल्ट आपको अपने कार्य क्षेत्र में दिखेगा, चाहे वह नौकरी हो या व्यापार हो, आपके लिए भी समय की चाल अच्छी बनी हुई है। बात करेंगे अंतिम राशि मीन की। यदि आपकी चंद्र राशि मीन है तो सूर्य महाराज भ्रमण करेंगे आपके भाग्य स्थान पे, और इनके पास डिपार्टमेंट है छठा भाव। छठे के स्वामी होकर के जब भाग्य पे बैठेंगे तो भाग्य को खराब करने की कोशिश करेंगे। वो अलग चीज़ है, भाग्य को खराब नहीं कर पाएंगे क्योंकि जिस स्थान पे बैठे हैं भाग्य स्वयं इनके ऊपर दृष्टि डाल रहे हैं। दूसरी चीज़, गुरुदेव की भी दृष्टि है, सूर्य बुध भी बैठे हैं, तो आपके लिए भी गोचर शानदार रहेगा, चिंता करने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। लग्नेश ऑलरेडी हंस नाम का राजयोग बना करके बैठे हैं, तो गुरु के मंत्रों का यथाशक्ति आप जप करें ताकि लाभदायक स्थितियां बढ़ती चली जाएं। और सूर्य के मंत्रों का बहुत ज़्यादा जप मत करिएगा तो आपके लिए अच्छा है। तो उम्मीद है वीडियो आप सभी को पसंद आएगी। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए, कल मिलेंगे। नमस्कार।